जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं, एलर्जी को ठीक करने वाली दवाएँ कौन कौन सी दी जाती हैं, डॉक्टर के द्वारा कौन सी दवा दी जाती है, किस प्रकार की एलर्जी में, यानी एक प्रकार से कह सकते हैं एलर्जी को ठीक करने वाली कौन कौन सी दवाएँ दी जाती हैं डॉक्टर के द्वारा। आज हम इसी के बारे में पूरा डिटेल से आपको हिंदी में बताएँगे। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे व्हाट इज़ एलर्जी, यानी एलर्जी होता क्या है। एलर्जी ऐसा कंडीशन होता है, हमारी बॉडी होती है वो एबनॉर्मल बिहेवियर करता है जब हमारी कोई जब कोई हमारी बॉडी के संपर्क में आता है। अब वो कोई भी चीज़ हो सकता है, जैसे कि इंसर्ट हुआ या फिर आपने कोई ड्रग्स ले लिया है, ये सारी समस्याएँ एलर्जी का कारण बनता है। हम बात कर रहे हैं एलर्जी के टाइप जो मेनली देखने को मिलता है। में जो एलर्जी का पहला टाइप है वो हो सकता है ड्रग ड्रग्स और मेडिसिन एलर्जी। ड्रग की वजह से एलर्जी। जैसे इसमें क्या होता है, जैसे कि जब कोई हम मेडिसिन लेते हैं वो हमारा इम्यून सिस्टम से रिजेक्ट कर जाता है, या फिर कोई ड्रग्स ले लिया हो उसकी वजह से हुआ, तो ये सारी समस्याएँ एलर्जी का कारण बनता है। जैसे कि आपने देखा होगा पेनिसिलिन के काफ़ी लोग एलर्जिक होते हैं, तो उस कंडीशन पे उनके बॉडी में छोटे छोटे चकत्ते पड़ जाते हैं। जहाँ पे इंजेक्शन दिया जाता है उस साइड पे रेडनेस की प्रॉब्लम हो सकता है और वहाँ पर सूजन की समस्या हो सकती है। जैसे कि हम कुछ अदर टाइप की एलर्जी की बात करें तो इसमें दूसरा नंबर का है फूड एलर्जी। कुछ लोगों को क्या होता है कि फूड से एलर्जी होता है। फूड एलर्जी में बात करेंगे तो तमाम लोगों को ग्राउंडनट मूंगफली से काफ़ी ज़्यादा एलर्जी होता है, मिल्क से एलर्जी होता है, अंडों से एलर्जी होता है। इनमें से किसी भी सब्सटेंस को खाने से आपको एलर्जी हो सकता है। कुछ ऐसे होते हैं जिनमें अनप्लेजेंट टेस्ट होता है, वो हमारे इम्यून सिस्टम के साथ रिजेक्ट कर जाते हैं। उसके बाद एलर्जिक रिएक्शन उत्पन्न होता है, जिससे हमारी बॉडी पर एलर्जी हो सकता है या फिर ज़्यादा एलर्जी सीवियर कंडीशन देखने को मिलता है। अगले टाइप की बात करें तो वो है इंसेक्ट एलर्जी। ये एलर्जी कॉमन है, कई बार अर्नी भी हुआ है या या अदर टाइप के इंसेक्ट होते हैं, उनकी बाइट के द्वारा आपकी बॉडी में बॉडी में सूजन की समस्या होने लगती है, वहाँ पर चकत्ते पड़ने लगते हैं, रेडनेस की प्रॉब्लम आ जाती है। या तो वो स्टीम करते हैं या फिर वो बाइट करते हैं, उसकी वजह से कई सारे एलर्जी देखने को मिलते हैं। उस समय जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है और वो बराबर रिएक्ट नहीं कर पाता है, उसकी वजह से भी एलर्जी हो जाता है। उसकी वजह से शरीर पर छोटे छोटे चकत्ते के साथ रेडनेस आ जाता है, सूजन आ जाता है, वहाँ पर फोड़े फुंसी जैसा हो जाता है और दर्द की समस्या होने लगती है।
नेक्स्ट की बात करें तो वो है लेटेक्स एलर्जी। जैसे कि आपने लेटेक्स एलर्जी देखा होगा, इस कंडीशन में क्या होता है, जो एलर्जी का रिएक्शन होता है। जैसे कि आपने देखा होगा, कई लोग कलाई में रबड़ का जो पट्टा टाइप का होता है उसे पहने रहते हैं, उसके वजह से भी एलर्जिक रिएक्शन देखने को मिलता है। इस एलर्जी को लेटेक्स एलर्जी कहा जाता है। जैसे कि कुछ अदर एलर्जी की बात करें तो वो है एनिमल एलर्जी। कुछ लोगों को बिल्ली और कुत्ते पालने का शौक़ बहुत होता है, या फिर उनके घर में कई सारे पालतू जानवर होते हैं तो उनको टच करने की वजह से भी एलर्जी का रिएक्शन रिएक्शन देखने को मिलता है। जैसे कि बात करते हैं कि एलर्जी की कंडीशन में किस प्रकार के symptoms अपेयर होते हैं, तो इसमें कई सारे symptoms देखे गए हैं। जैसे कि आपके हाथों पर रेडनेस की प्रॉब्लम रहेगी, वहाँ पर चकत्ते पड़ सकते हैं, वहाँ पर सूजन की समस्या आ सकती है, वहाँ पर खुजली हो सकता है, एडिमा हो सकता है, स्नीजिंग की समस्या हो सकती है, आपकी नोज़ रनिंग हो की समस्या हो सकती है, और जो आपके आंसू के ग्लैंड होते हैं वहाँ से आंसू आता रहेगा एलर्जी की कंडीशन में देखने को मिला। ये कुछ मेनली symptoms जो हैं ये अपेयर होते हैं और इसके कई सारे सीवियर symptoms भी अपेयर होते हैं। जैसे कि हम बात करें ट्रीटमेंट की, जो इसमें एलोपैथिक मेडिसिन सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है एलर्जी की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। चलिए जान लेते हैं कौन कौन सी मेडिसिन होता है। एलर्जी की कंडीशन में पहला है एंटी हिस्टामिनिक कैटेगरी का मेडिसिन उपयोग किया जाता है एलर्जी की कंडीशन में। ल्यूकोट्रिएन मॉडिफायर की मेडिसिन दिया जाता है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड की मेडिसिन दिया जाता है, एंटी आईजीई की ड्रग दिया जाता है, लोशन और क्रीम भी यूज़ किए जाते हैं। एंटी हिस्टामिन मेडिसिन में कौन कौन से ड्रग आते हैं, कौन कौन से ड्रग दिए जाते हैं, चलिए जान लेते हैं। आपने देखा होगा कई कंडीशन पर जब हल्की फुल्की एलर्जी की कंडीशन रहता है तब डॉक्टर के द्वारा एविल की मेडिसिन दिया जाता है। आप इस मेडिसिन को 25 से 50 एम जी ओरल मेडिसिन ले सकते हैं, ये डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। अगले टेबलेट की बात करें तो वो है लोराटाडीन। लोराटाडीन का लोरटीन काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है। इस मेडिसिन को आप 10 एम जी ओरली एक दिन में ले सकते हैं, यह डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। बिलास्टिन जो टेबलेट आता है ये 20 एम जी का होता है, इसे आप 20 एम जी एक दिन में दे सकते हैं एलर्जी की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। वहीं अगर सी पी एम की बात करें जिसमें क्लोरो क्लोरोफेनरामीन पाया जाता है, अगर इसकी डोज की बात करें तो zero point one M G पर के जी के हिसाब से दिया जाता है बॉडी वेट करके। डॉक्टर और भी इसका डोज घटा बढ़ा करके मरीज़ की स्थिति और एलर्जी की कंडीशन को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करते हैं। वहीं अगले टेबलेट की बात करें जो है cetirizine. Cetirizine tablet anti histaminic medicine की कैटेगरी में आता है। इस टेबलेट का काफ़ी ज़्यादा उपयोग डॉक्टर करते हैं एलर्जी की कंडीशन में। ये आप 10 एम जी ओरली डे एक दिन में दिया जा सकता है किसी भी को। डॉक्टर मरीज़ की स्थिति एवं कंडीशन एलर्जी का देखते हुए इसका डोज घटा बढ़ा करके भी देते हैं। और एलर्जी की कंडीशन में सबसे ज़्यादा उपयोग किए जाने वाला आपने देखा होगा लीवोसिट्रिजिन का टेबलेट काफ़ी ज़्यादा उपयोग डॉक्टर करते हैं। इसका भी जो डोज होता है एलर्जी की कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर इस दवा की डोज को निर्धारित करके फिर देते हैं। अगले मेडिसिन की बात करें तो वो है ल्यूकोट्रेनिन मेडिसिन, क्योंकि इसमें होता है मोन्टील्यूकास्ट। मोन्टील्यूकास्ट का टेबलेट आपने काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया होगा जब आपको सर्दी जुकाम या इससे किसी भी एलर्जी की समस्या हुई होगी तो आपने किया होगा, या बॉडी में रेडनेस हुआ हुआ हो या बॉडी में खुजलाहट की समस्या हुई हो, तब उस कंडीशन में मोन्टील्यूकास्ट एंड लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड दो दोनों कम्बिनेशन का टेबलेट दिया जाता है। ये एक ही कम्बिनेशन में आता है दोनों टेबलेट। इसका भी डॉक्टर काफ़ी ज़्यादा उपयोग करते हैं। इसका डोज मरीज़ की स्थिति एवं कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर निर्धारित करके फिर देते हैं। कुछ अलग मेडिसिन की बात करें तो वो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन, जैसे कि प्रेडनिसोलोन, डेक्सामेथासोन। इस मेडिसिन का उपयोग तब किया जाता है जब एलर्जी की कंडीशन पे सूजन की प्रॉब्लम देखने को मिलता है या कहीं एलर्जी हुआ, खुजली के कारण वहाँ पे स्वेलिंग सा आ गई, तो उस कंडीशन में कॉर्टिकोस्टेरॉइड मेडिसिन का उपयोग डॉक्टर करते हैं। अगला मेडिसिन है हमारा एंटी आई जी ड्रग्स। ये मेडिसिन एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन करता है। इसमें जो ओमलीजुमाब होती है ये मेनली साल्ट के रूप साल्ट के रूप में पाया जाता है। ये इंजेक्शन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव इंजेक्शन होता है। इस इंजेक्शन को हमेशा फ्रीज करके रखना चाहिए। एलर्जी की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा कुछ क्रीम भी दिए जाते हैं, जिसमें हमारा पहला क्रीम है डेमी केमोसी। इस क्रीम का उपयोग भी एलर्जी की कंडीशन में डॉक्टर करने के लिए देते हैं, या फिर लोशन हुआ जो बहुत सारे ऑइंटमेंट क्रीम का उपयोग करने के लिए डॉक्टर सलाह देते हैं। जैसे कि आपके शरीर पर ईचिंग की प्रॉब्लम हो, रेडनेस हुई, रेडनेस के साथ जहाँ पर खुजली हो रही है वहाँ पर सूजन सा आ गया तो, और जैसे कोई कीड़े मकोड़े काट लिया है तो उस कंडीशन में भी क्रीम और लोशन का उपयोग डॉक्टर करने के लिए देते हैं। या वीडियो से नॉर्मल जानकारी के लिए अगर आपको दिक्कत कोई परेशानी है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा अपनी मर्जी से ना लें।